उतरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनात के आयोध्या से चुनाव लड़ने की संभावना की खबर आते ही यहां के मठ मंदिरों में चर्चा शुरू हो गई है। इसी कड़ी में रामनगरी के तजपस्वी चावनी के जगत गुरू परमहन सच्वारे ने स्टीम के चुनाव लड़ने की खुशी में एक दूसरे को लज्डू प्रसाद का वित्रण कर खुशियां प्रकट की। उन्होंने कहा कि साधु संतों की मांग रही है कि योगी जी आयुध्या से चुनाव लड़े। मुस्ल्मानों की जो जरूरत रही जिसको मुसल्मान चाहते रहे वही काम नहीं होता रहा जिसका नाम है दंगा लिशीन אל जिंहें हम यह जाते हैं कि योगी जी का सभाग है कि अजध्या से वों चुनाव लड़ रहे हैं यह माग रही है सादू संतों के अधिया वासियों के हम लोग लगा तात प्रयास कर रहे थे कि मानई योगी स्रिय आदीति नाजी अधिया से चुनाव लड़े इसको लेकर के हमने कई बार जो है मानी प्रधान मंत्री जी को ग्रिह मंत्री स्री अमिसा जी को हमने पत्र भी भेजा कि मानी स्री योगी आदित नाजी को आयोध्या से इलेक्सन लड़ाया जाए तो ये हमां योध्यावासियों के लिए बहुत खुसी है और योगी जी का पीडियों से योध्या से रिष्टा रहा है उनके गुरु जी ने स्रीय अवयद दिनाजी ने पूरा जीवन सी राम मंदर के लिए संगर्स किया और योगी जी पहले ऐसे मुख्य मंतरी हैं कि जो सब से अधिक समय अधिया के लिए उन्होंने दिया